एक बार क्या हुआ एक बुड़ी मा रात को साड़े ग्यारा बजे रसोई में बरतन साफ कर रही है घर में दो बहुए हैं जो बरतनों की आवाज से परेशान होकर अपने पतियों को सास को लहना देने को कहती है वो कहती हैं आपकी मा को मना करो इतनी रात को बरतन धोने के लिए हमारी नींद खराब होती है साथी सुबै चार बजे उठकर फिर खटर पटर शुरू कर देती है माजी सुबै पांच बजे पूजा आर्थी करके हमें सोने नहीं देती ना रात को ना ही सुबै जाओ, सोच क्या रहे हो, जाकर मा को मना करो बड़ा बेटा खड़ा होता है और रसोई की तरफ जाता है रास्ते में छोटे भाई के कमरे में ऐसे भी वही बातें सुनाई पड़ती है जो उसके कमरे में हो रही थी वो छोटे भाई को कमरे को खटखटा आता है छोटा भाई भी बाहर आता है दोनों भाई रसोई में जाते हैं मा के साथ में बरतन दोने में मदद करने लगते हैं मा मना करती है पर वो नहीं मानते बरतन साफ हो जाने के बाद दोनों भाई मा को बड़े प्यार से उसके कमरे में ले जाते हैं तो देखते हैं पिताजी भी जाग रहे हैं दोनों भाई मा को बिष्टर पर बेठा कर कहते हैं मा सुबै हमें जल्दी उठा देना, हमें भी पूजा करनी है और सुबै पिताजी के साथ योगा भी करेंगे हम लोग मा बोली ठीक है बेटा दोनों बेटे सुबह जल्दी उठने लगते हैं अब रात को साड़े नौप पर ही बरतन मांजने लगते हैं उनके पती तो पतनिया बोली माता जी साफ करती तो है आप क्यूं कर रहे हो बरतन साफ तो बेटे बोले हम लोगों की साधी करने के पीछे एक कारण यह भी था कि मा की साहता हो जाएगी पर तुम लोग ये कारण नहीं कर रही हो कोई बात नहीं हम अपनी मा की साहता कर देते हैं हमारी तो मा है इसमें क्या बुराई है अगले तीन दिनों में, घर में पूरा बदलाव आ गया बहुए जल्दी बरतन इसलिए साफ करने लगी कि नहीं तो उनके पती बरतन साफ करने लगे साथी सुबै भी वो भी पतियों के साथ ही उठंने लगी और पूजा आरती में सामेल होने लगी कुछ दिनों में पूरे घर के वातावरण में पूरा बदलावा गया बहुए साथ ससर को पूरा सम्मान देनी लगी अब साथियों कहानी का सार मा का सम्मान तब कम नहीं होता जब बहुए उनका सम्मान नहीं करती मा का सम्मान तब कम होता है जब बेटे मा का सम्मान नहीं करते या मा के कार में सायोग नहीं करते जन्म का रिष्ता है माता पिता पहले आपके है सो गाई साथ की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक जरू करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना और वीडियो को सभी तक सेर करना